हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। मैं आप लोग के साथ एक न्यू वीडियो शेयर करने वाला हूँ। आज का जो न्यू वीडियो होने वाला है कॉलेज रिलेटेड होगा। इस कॉलेज रिलेटेड में मैं आप लोग के साथ ram lakhan singh yadav college से रिलेटेड बात करूंगा। ram lakhan yadav college के द्वारा एक अपडेट जारी किया गया है वैसे स्टूडेंट के लिए जो स्टूडेंट 2023 से 27 में अपना B A, B S C, B com में एडमिशन लेने वाले हैं, उन लोग का जो फर्स्ट merit list है जारी कर दिया गया है। तो फर्स्ट merit list आपको कैसे चेक करना है इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। सेकंड, आपका जो merit list में अगर नाम आ चुका है तो आपको एडमिशन में कितना फ़ी लगेगा वो भी मैं बताने वाला हूँ, और कौन-कौन से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका फ़ी नहीं लगने वाला वो भी बताने वाला हूँ, और लास्ट में भी बताऊँगा कि आपका अगर फर्स्ट लिस्ट में नाम आया है तो एडमिशन कैसे लेना है, एडमिशन फॉर्म कैसे भरना है, सब्जेक्ट का सिलेक्शन कैसे करना है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आपके लिए ना ऑनर्स दिखने के लिए, ना ऑनर्स मिलेगा कहीं लिखा हुआ, ना सब्सिडरी मिलेगा कहीं लिखा हुआ। तो कैसे हम इसके बारे में समझेंगे, कैसे सब्जेक्ट को सिलेक्शन करने वाले हैं, इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। तो चलो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं ऑनलाइन कैसे करना है, ठीक है। और इस वीडियो के इंटायर में मैं आप लोग को बता दूंगा फ़ी कितना लगेगा, कौन-कौन से स्टूडेंट का नहीं लगने वाला है। सॉरी, सबसे पहले मैं आप लोग के साथ बात करूंगा कि merit list कैसे देखना। ऑनलाइन करने से पहले हम लोग merit list देख लेते हैं कि चेक कैसे करना है merit list का, ठीक है। तो आप लोग के सामने एक वेबसाइट ओपन है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया हूँ। आपको लिंक पे जाना है, इस पे हिट करना है, इस तरह का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको go to all college website है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद न्यू अपडेट इस टाइप का ओपन हो जाएगा। यहाँ पे मिलेगा आपको कॉलेज वेबसाइट, इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा, औरंगाबाद पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप ram lakhan singh yadav college का इमेज है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, लेकिन मैं आपको जो इसका ऑफिशियल वेबसाइट जो होम पेज है वहाँ पे ले चलता हूँ और उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में भी आपको दे दूंगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर जो ऑनलाइन है इससे आपको थोड़ा रिमूव करना है, ठीक है। मैं रिमूव यहाँ से कर देता हूँ और इसके बाद आपको इंटर कर देना है, ठीक है। इंटर करने के बाद जो होम पेज है, होम पेज ओपन हो चुका है। अब merit list देखने के लिए यूजी merit list सेशन यहाँ पे है 2023 से 27। और जो स्टूडेंट व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते होंगे उन लोग के लिए मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आपको कॉलेज से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको उस व्हाट्सएप ग्रुप में मिलता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ गए। अब यहाँ पे आपको माइनर सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है, ठीक है। माइनर सब्जेक्ट जो भी हो, माइनर सब्जेक्ट कहने का मतलब जिसे आप ऑनर्स मनाने वाले, जिसके लिए आपने अप्लाई किया था, ठीक है।
तो यहाँ पर सेशन भी देख सकते हैं 2023 से 27, माइनर सब्जेक्ट जो भी हो आपका अपना सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मान लो कि मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ केमिस्ट्री, ठीक है। यहाँ पर देखो डाउनलोड का बटन, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने पीडीएफ ओपन होगा। पीडीएफ में देख सकते हो बीएससी मेजर केमिस्ट्री यहाँ पे है। एप्लीकेशन आईडी अपना मिला लीजिएगा, कैंडिडेट नेम है, फादर नेम है, कैटेगरी कौन से कैटेगरी है, आपका कोटा टाइप क्या रहेगा, जनरल रहेगा, ठीक है। तो आप इस तरह से अपना merit list चेक कर सकते हैं। और अगर फीस से रिलेटेड अगर हम लोग डिस्कस करें तो जिन लोगों का जनरल कैटेगरी हो, बी सी वन हो, बी सी टू हो, उन लोगों का तीन हज़ार उन लोग का एडमिशन चार्ज लगने वाला है। उन लोग को ऑनलाइन पे करना है। और जो स्टूडेंट एस सी एस टी से होंगे, चाहे लड़का हो या लड़की, उन लोग का फ़ी नहीं लगने वाला है। सिर्फ ऑनलाइन ट्रांजैक्शन चार्ज जो होता है वो लगेगा। और जितने भी कैटेगरी की लड़कियां हैं उन लोग का भी कोई जो एडमिशन फ़ी नहीं लगने वाला है। सिर्फ जनरल के स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट है लड़के, जनरल के लड़के, B C one, B C two के लड़के, इन लोग का जो एडमिशन फ़ी है वो लगेगा, बाकी किसी भी लड़की का नहीं लगने वाला है। और एस सी एस टी लड़कों का भी एडमिशन फ़ी नहीं लगेगा, फिर ऑनलाइन, सिर्फ ऑनलाइन ट्रांजैक्शन चार्ज लगेंगे, ठीक है। तो अब ऑनलाइन कैसे करना है, तो ऑनलाइन करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हो ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करोगे तो रिडायरेक्ट यहाँ पे आ जाओगे। अब यहाँ पे आने के बाद बॉटम में यहाँ पे चलना है आप लोग को। यहाँ पे देखो डिग्री एडमिशन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे go for online admission process है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नंबर डालना है, जो एप्लीकेशन आईडी जो नंबर है आप लोग का वो यहाँ पे डालना है। इसके बाद आपको फर्स्ट सेमेस्टर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अब सेमेस्टर वाइज पढ़ाई होने वाली है। यहाँ पे चलो मैं यहाँ पे जो एप्लीकेशन आईडी वो नंबर यहाँ पे मैं डालता हूँ। एप्लीकेशन आईडी जो नंबर है उसे डालने के बाद आप लोग के सामने स्टूडेंट डिटेल ओपन होगा। यहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर ओपन होगा, ठीक है। एप्लीकेशन नंबर कहने का मतलब है जो जो आपका नंबर 23 से स्टार्टिंग होगा वो नंबर आपको यहाँ पे डालना होता है, ठीक है। यहाँ पर नेम डिटेल जो भी है दिखेगा। प्रोग्राम में आपको क्या करना, सिलेक्ट प्रोग्राम है, इसमें आपको बीएससी सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद कुछ समय रुकना है, इसके बाद आपका दिखेगा केमिस्ट्री, ठीक है। ऑनर्स पेपर आपका क्या हो गया, केमिस्ट्री हो गया। इसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक here for admission पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे please fill your admission form है, यहाँ पे student name, father name fill up रहेंगे, मदर नेम आपको फिलअप करना है। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपका फिलअप रहेगा, इनकेस गलत है तो आप डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पे सुधार सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ टेंथ में जो होगा वही डालना है, ठीक है। जनरल कैटेगरी आपका फिलअप रहेगा, इसमें चेंज नहीं होगा। कैटेगरी भी आपका फिलअप रहेगा। रिलीजन आपको सिलेक्ट करना है, जो भी आपका रिलीजन होगा अपना सिलेक्ट करना है, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पे आधार नंबर, आधार नंबर अब मैंडेटरी हो चुका है, मस्ट हो चुका है। यहाँ पे आपको आधार नंबर अब डालना ही डालना है। जो स्टूडेंट के पास जनरल कैटेगरी के हैं और उन लोगों के पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है तो उन लोग को यस कर देना है, ठीक है। यस करने के बाद उन लोग के लिए प्रोवाइड किया जाएगा E W S certificate upload करने के लिए, तो उन लोग को अपलोड करना है। ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट जो है जनरल कैटेगरी के लिए, यहाँ पे कैटेगरी बी सी वन है, बी सी वन को इसमें कुछ भी नहीं फिलअप करना, नो रखना है, ठीक है। डिसेबल्ड कैटेगरी में आपको देख लेना है डिसेबल्ड है या नहीं है, अगर होंगे तो सिलेक्ट कर लीजिए क्या से डिसेबल्ड, नहीं तो नोट अप्लीकेबल है लास्ट में उस पर क्लिक कर देना है आपको, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे आपको दिखेगा कॉन्टैक्ट डिटेल। कॉन्टैक्ट डिटेल में स्टूडेंट का जो एड्रेस होता है वो रहेगा, स्टूडेंट किस स्टेट का है वो बताना है, डिस्ट्रिक्ट बता देना है, पिन कोड बता देना है। यहाँ पे mobile number, email ID by default fill up रहेगा। अगर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी अगर गलत है तो इसे आप सुधार सकते हैं, ईमेल आईडी भी सुधार सकते हैं। और ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर ऐसा डालना है जिससे आपसे कम्युनिकेशन हो सके, यानी कॉलेज वाला कुछ भी मैसेज करे मोबाइल नंबर पे, ईमेल पे, तो आपके तक पहुंच सके, ऐसा करना है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो ऐसा ईमेल आईडी डालते हैं जिन जिसका उन लोगों का पासवर्ड नहीं मालूम, ठीक है। तो चलो अब बात करते हैं अप्लाइड फॉर के बारे में। देखो अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे अप्लाइड फॉर के बारे में, ठीक है। यहाँ पे कोर्स नेम आपका दिखेगा, प्रोग्राम नेम भी आपका दिखेगा, यहाँ पे कोई चेंज मत करना, ईयर भी आपका दिखेगा, कोई चेंज नहीं होगा। लेकिन अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पर देखो हम लोग पहले पढ़ते थे क्या, हम लोग फॉर्म भरते थे देखते हैं ऑनर्स पेपर है, सब्सिडरी पेपर है, लेकिन यहाँ पे मेजर कोर्स का मतलब ऑनर्स पेपर होता है, इसमें आप कोई छेड़ नहीं सकते हैं, ये आपका डिसेबल रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे माइनर सब्जेक्ट क्या है, मल्टी डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट क्या है, एबिलिटी इन्हेंसमेंट कोर्स क्या है, स्किल इन्हेंसमेंट कोर्स क्या है, वैल्यू एडेड कोर्स क्या है, इसके बारे में अभी बताने वाला हूँ, क्योंकि ये सब्जेक्ट है, इसी सब्जेक्ट को आपको फिलअप करना है, इसी सब्जेक्ट को आपको एग्जाम भी देना है। तो कैसे सब्जेक्ट को सिलेक्शन करना है सबसे पहले उसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। चलो तो हम लोग यहाँ पे जो सब्जेक्ट है सिलेक्शन कैसे करना वो देखना है। मेजर सब्जेक्ट का मतलब है ऑनर्स, ठीक है। माइनर सब्जेक्ट क्या है, देखो यहाँ जो सब्जेक्ट दिया गया इसमें कुछ रिस्ट्रिक्ट लगा दिया गया है, कुछ रिस्ट्रिक्शन कॉलेज द्वारा लगाया गया है। देखो यहाँ पे अब ऐसा जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसमें बताया गया है कि कोई भी स्टूडेंट, किसी भी स्टूडेंट कोई भी सब्जेक्ट लेकर पढ़ सकता है, साइंस वाला आर्ट्स भी लेकर पढ़ सकता था, लेकिन ऐसा यहाँ पे नहीं बनाया गया है, ठीक है। माइनर सब्जेक्ट जो होना चाहिए मेजर सब्जेक्ट से मिलता जुलता होना चाहिए, जैसे कि आप लोग सब्सिडरी लेते थे, ठीक है। तो माइनर सब्जेक्ट में अपना सेलेक्ट कर लेना, क्योंकि केमिस्ट्री तो केमिस्ट्री साइंस से है, तो साइंस से रिलेटेड ही आपका यहाँ पे सब्जेक्ट है, तो जो आपको यहाँ पर दिया गया वही सेलेक्ट आपको करना है, ठीक है। तो चलो मैं यहाँ पर फिजिक्स सेलेक्ट कर लेता हूँ। जब आपने फिजिक्स यहाँ पे सेलेक्ट किया 404 आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे सेलेक्ट होने देना, ठीक है। अब मल्टी डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है, ठीक है, यहाँ पे कोर्स है। तो अब यहाँ पे एमडीसी, एमडीसी भी जो है इसमें भी ऐसा सिस्टम है कि आप कोई भी सब्जेक्ट लेकर पढ़ाई कर सकते हैं, लेकिन कॉलेज के द्वारा जो रिस्ट्रिक्शन लगाया गया है सब्जेक्ट पे वो देखो, यहाँ पर तीन सब्जेक्ट दिया गया, आपने यहाँ पर फिजिक्स सेलेक्ट कर लिया तो अब आपके पास तीन विकल्प है सिलेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो आप इस तीन में से किसी एक को भी सिलेक्ट कर सकते हो, बोटनी, जूलॉजी, मैथमेटिक्स, जो भी हो आप सिलेक्ट कर लो, ठीक है। एबिलिटी इन्हेंसमेंट कोर्स है, अब इसमें क्या करना है, जैसे आप लोग पहले ग्रेजुएशन करते थे तो कंपोजिशन सेलेक्ट होता था, होता था पचास नंबर का हिंदी, पचास नंबर का इंग्लिश, ऐसा सेलेक्ट होता था, ठीक है। तो एम आई एल पर जैसे ही सिलेक्ट करोगे तो आपको सिलेक्ट लैंग्वेज होगा। अब यहाँ पर सिलेक्ट करना है आपको क्या लेना है, इंग्लिश लेना है, हिंदी लेना है कि उर्दू लेना है। भाई यहाँ पे आप सौ नंबर का हो चुका है पूरा। मान लो कि हिंदी सिलेक्ट करते हो तो आपका M I A sorry M I L subject अब सौ मार्क्स का होगा, यानी कंपोजिशन आपका सौ मार्क्स का होगा। स्किल इन्हेंसमेंट कोर्स है, अब आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है जिसमें आपका इंटरेस्ट होगा। समझो कि आपका एक अच्छा हैंड राइटिंग है या कम्युनिकेशन जो आपका अच्छा है उसमें सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी हो आपका, तो क्रिएटिव राइटिंग है इसे सेलेक्ट कर सकते हो। वैल्यू एडेड कोर्स है, वैल्यू एडेड कोर्स में जिसमें आपका इंटरेस्ट है उसे सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ये पूरा जो प्रोसेस है, स्किल एनहेंसमेंट हुआ, वैल्यू एडेड कोर्स हुआ, यहाँ से आप लोग को थोड़ा मोड़ा सरकार के द्वारा जो इकोनॉमिकल आर्थिक स्थिति जो बिगड़ती है उसमें भी सहायता हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो भी आपको इंटरेस्ट है सिलेक्ट कर सकते हो। मैं स्वच्छ भारत को सिलेक्ट करता हूँ। इसके बाद हम लोग बात करते हैं एकेडमिक डिटेल से रिलेटेड। अब एकेडमिक डिटेल में बताना ये है कि आपने पहले क्या पढ़ाई किया। भाई अभी ग्रेजुएशन में एडमिशन ले रहे हो, इससे पहले आपने क्या क्या इंटर किया, तो इंटर आपने कब पास किया वो बता देना है, ठीक है। कब पास किया, जब भी पास किया वो आपको बता देना है। इंटरमीडिएट कहाँ से किया, कौन सा बोर्ड था आपका वो बता देना है। रोल नंबर आपका यहाँ पर रहेगा, अगर गलत है रोल नंबर तो एडिट कर सकते हो। आपने इंटरमीडिएट में कितना मार्क्स लाया वो भी आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि भाई जो भी आपने यहाँ पे डिटेल दे रहा है अगर गलत है तो आपका जो एडमिशन है वो भी रद्द हो सकता है, आपका शुल्क भी रिफंड नहीं किया जाएगा। यहाँ पे बताया जा रहा है स्टूडेंट इसका खुद का रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा, सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा स्टूडेंट का, कोई भी गलत होता है यहाँ पर तो। अब अपलोड ट्वेल्थ का मार्कशीट यहाँ पे अपलोड कर देना है। ट्वेल्थ का अगर ओरिजिनल सर्टिफिकेट है तो अपलोड कीजिए, आप प्रोविजनल है तो अपलोड कीजिए। सीएलसी अपलोड करना है यहाँ पर। भाई सीएलसी वैसे स्टूडेंट के लिए है जो दूसरे कॉलेज से आकर दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेते हैं। मान लो कि कोई स्कूल, कोई गया में पढ़ाई किया है, गया के किसी कॉलेज से पढ़ाई किया, अगर औरंगाबाद के किसी कॉलेज में एडमिशन लेता है, ठीक है, तो वैसे स्टूडेंट में सीएलसी लग जाएगा। मान लो कि आपने ग्रेजुएशन भी आ, जो सिन्हा कॉलेज है, राम LAKHAN SINGH YADAV COLLEGE है, gaya college का कोई भी कॉलेज है वहाँ से किया और फिर इंटर भी वहीं से किया है, तो सीएलसी यहाँ पे नहीं देना है। यानी ग्रेजुएशन भी एक ही कॉलेज से कर रहे हो, इंटर भी वही कॉलेज से कर रहे हो, तो आपको सीएलसी का रिक्वायरमेंट नहीं है।
अब यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट है। अपलोड डॉक्यूमेंट में आपको यहाँ पर फ़ोटो अपलोड करना है, 20 से 50 के बी का होना चाहिए। सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करना वाइट पेज में 20 से 50 के बी का होना चाहिए। और अभी मैं आप लोग को डॉक्यूमेंट के बारे में बताया, ये आपका इमेज भी हो सकता है, पीडीएफ भी हो सकता है। पीडीएफ रखना होगा तो एक एमबी से कम रखना है, इमेज होगा तो 20 से 50 के बी में आपको यहाँ पे डालना है। जेपीजी फॉर्मेट होना चाहिए, पीएनजी फॉर्मेट होना चाहिए, ठीक है। और जब ये पूरा फॉर्म आपका फिलअप हो जाएगा तो आपको इस पर टिक कर देना है, ठीक है, टिक करना है। इसके बाद सबमिट वाले पे आपको क्लिक कर देना है। चलो मैं इस फॉर्म को कंप्लीट फिलअप करता हूँ और सबमिट पे क्लिक करता हूँ। सबमिट वाले पे क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने इंटरफेस ओपन होगा। जो आपने प्रीवियस में डेटा फिलअप किया वो आपको यहाँ पर दिखेगा। इसी पेज के सबसे बॉटम में आ जाना है, नीचे आना है तो आपको मिलेगा सिलेक्ट पेमेंट ऑप्शन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे जो पेमेंट करने का, जो ऑनलाइन पेमेंट करने का प्रोसेस है, कैसे आपको कंप्लीट करना हो आपको यहाँ पे करना है। Debit card, net banking, UPI सभी से, यूनिफाइड पेमेंट यानी यूपीआई से भी आप कर सकते हो, ठीक है। जब इस पर सिलेक्ट कर लोगे इसके बाद प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करोगे तो इस टाइप का इंटरफेस आप लोग के सामने ओपन होगा। यहाँ पे स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन, ट्रांजैक्शन इन्फो रहेगा। पे नाउ बटन पे आपको क्लिक करना है। पे नाउ बटन पे क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे बिलिंग इन्फॉर्मेशन आपका रहेगा। अब यहाँ पे आप, मैंने वहाँ पर डेबिट कार्ड सेलेक्ट किया था तो डेबिट कार्ड यहाँ पर दिख रहा है मुझे, बी एक्सेप्ट। अब डेबिट कार्ड में भी अलग अलग कैटेगरी के कार्ड होते हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिएगा कौन सा कार्ड आपका, तो मेरे पास रुपये, रुपये पे मैं क्लिक करूँगा। रुपये पे क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट और ईयर जो सीवीवी नंबर यहाँ पे डालना है। सबसे लास्ट में मिलेगा मेक पेमेंट का बटन। मेक पेमेंट पे क्लिक करके आपको पेमेंट कर देना है। पेमेंट हो जाने के बाद आपको मिलेगा जो ऑनलाइन आपने किया, जो ऑनलाइन पेमेंट किया उसका रिसिप्ट मिलेगा, और रिसिप्ट आपको डाउनलोड कर लेना है। और इसके बाद आपको कॉलेज जाना है। कॉलेज में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा मैं स्क्रीन पे आपको बता दूंगा, वो डॉक्यूमेंट आपको ले जाना है, ठीक है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद आपका जो एडमिशन प्रोसेस है वो ख़त्म हो जाएगा। इनकेस कभी-कभी ऐसा होता है कि आप लोग पेमेंट करते हैं, आपके अकाउंट से पेमेंट कट जाता है, आपका फॉर्म सबमिट नहीं होता, तो ऐसी स्थिति में आपको 24 घंटे तक वेट करना है। पेमेंट करने के बाद तुरंत पेमेंट नहीं करना है। जो आपको ट्रांजैक्शन नंबर मिला है वो कॉलेज लेकर जाना है। कॉलेज में आपका कंप्यूटर डिपार्टमेंट होगा, वहाँ वो ट्रांजैक्शन नंबर दिखाना है, वहाँ से वो बताएंगे कि आपको करना क्या है। अगर बोलेंगे दोबारा पेमेंट करने के लिए तो आपको दोबारा पेमेंट करना होगा, अगर नहीं बोले दोबारा पेमेंट करने के लिए तो आपका वहीं से कंप्लीट प्रोसेस हो जाएगा। लेकिन आपको ऑनलाइन करवाने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जरूर करना है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू वीडियो के साथ इसी चैनल पर। Thank you, धन्यवाद।